दोस्तों, कल रात को 9:53 को north east express Anand Vihar terminal से kamakhya का जो ट्रेन एक्सीडेंट हुआ है उसका कुछ अपडेट दे देता हूं आपको। तो ट्रेन का number 1206 north east express 7:40 को आनंद विहार से निकली थी सुबह में। उसको अगले दिन यानी कि आज पहुंचना था 4:30 को kamakhya. गाड़ी डेढ़ घंटे डिले से चल रही थी, buxar रेलवे स्टेशन पहुंची थी करीब साढ़े नौ बजे और वहां से निकली, जैसे निकली और वो जो सेक्शन है 130 KMPH का स्पीड लिमिट है और गाड़ी ऐसा माना जा रहा है 120 के स्पीड से जा रही थी। raghunathpur एक छोटा सा रेलवे स्टेशन है, वहाँ पे कोई हॉल्ट नहीं है, मेन लाइन पे ही गाड़ी थी। गाड़ी वहाँ Derail हो गई। Derail का कारण अभी तक नहीं पता चला है। रेलवे का जो प्राइमरी इन्वेस्टिगेशन रिपोर्ट आएगा वो आने के बाद मैं आपको बताऊंगा क्या रेलवे ने कहा है प्राइमरी इंस्पेक्शन में। बाद में डिटेल जानकारी होगी, सीआरएस रिपोर्ट, सीआरएस इस पे कमीशन ऑफ रेलवे सेफ्टी इस पे जांच करेंगे तो बताएंगे। और आपको एक चीज़ बता दूं, ये जो ट्रेन दुर्घटनाग्रस्त हुई है रात का टाइम था और इंजन की हालत अगर देखोगे तो वो ऑलमोस्ट ज़मीन में घुस गया है। 120 का स्पीड काफ़ी ज़्यादा होता है किसी भी ट्रेन का। वैप 7 का लोकोमोटिव था, इसमें 6 स्लीपर के कोच थे और 2 एसी इकोनॉमी, 7 थर्ड एसी के कोच थे और 2 सेकेंड एसी के कोच थे। तो एसी के कोच में ज़्यादा क्षति हुई है ऐसा बोला जा रहा है। ट्रेन एलएचबी होने के कारण कम नुकसान हुआ है, मैं कह सकता हूं कम नुकसान हुआ है। ये अगर आईसीएफ कोच होती तो हालत बद से बदतर हो जाती, एक दूसरे के ऊपर कोच चढ़ जाते और ज़्यादा कैजुअलिटी हुई। कैजुअलिटी की अगर बात करूं तो ऑफिशियली भी 4 लोगों को बोला गया है, 4 लोगों की जान गई है और 1-2 हो सकते हैं, 1-2 आंकड़ा बढ़ सकता है। 70-80 से ज़्यादा लोग घायल हुए हैं जिनको अलग-अलग अस्पताल में भर्ती कराया गया है। लोकल ने बहुत मदद की वहाँ पे रेस्क्यू करने में, बहुत सारे लोगों को उन्होंने रेस्क्यू किया। गाड़ी जो है वो रेस्क्यू का काम रात में ही कंप्लीट हो गया था, करीब 2 बजे के करीब में रेस्क्यू का काम कंप्लीट हो गया था। रीस्टोरेशन का काम चालू है, रेलवे युद्ध स्तर पे काम कर रही है ट्रैक को रिस्टोर करने में, गाड़ी का परिचालन शुरू करने के लिए। करीब 21 ट्रेनों का रूट डाइवर्ट किया गया है, 10 ट्रेनें कैंसिल हुई है। ये लिस्ट मैं आपको दे दूंगा यहाँ पे। ये रेलवे ने बताया है अभी तक इतने सारे ट्रेन को डाइवर्ट किया है, बहुत सारी ट्रेनें कैंसिल हुई है और हेल्पलाइन नंबर अभी भी जारी है। बहुत सारे लोग जो हैं वो फ़ोन कर रहे हैं, अपने परिजनों का हालचाल जान रहे हैं, बहुत सारे लोगों को पता चल गया, बहुत सारे। और आपको बता दूं जो पैसेंजर ट्रेन से उतरे उनके लिए एक अलग ट्रेन की व्यवस्था की गई, उनसे उनको वहां भेज दिया गया है। और एक चीज़ आपको बता दूं, इसमें जो क्रू थे, लोको पायलट, गार्ड, ये दीनदयाल उपाध्याय डीडीयू के थे और वो सेफ हैं, उनको हल्की चोटें आई हैं, ट्रेन मैनेजर को चोटें आई हैं, लोको पायलट को भी चोटें आई हैं, लेकिन वो लोग सेफ हैं। और कुछ लोग न्यूज़ चैनल में देख रहा था, वो बता रहे थे लोको पायलट की गलती है और उनको कुछ पता नहीं है लोको पायलट की इसमें क्या गलती है।
अब गाड़ी डिरेल हो रही है, वो ट्रैक पे चला रहा है, वो अपनी गाड़ी की स्पीड को मेंटेन करते हुए चल रहा है, तो इसमें लोको पायलट की क्या गलती है? तो अभी तक ये ऐसा गलती किसकी है, क्या रीजन था? कुछ लोग बोले ट्रैक टूटा हुआ था, तो ट्रैक अगर टूटा हुआ था तो उससे पहले जस्ट 20 मिनट पहले ट्रेन वहां से गुजरी थी, उसमें कोई क्यों नहीं कुछ हुआ? तो इसमें कहीं ना कहीं कुछ तो आ, लोग बोल रहे हैं टेक्निकल ग्लिच था। टेक्निकल ग्लिच से गाड़ी डिरेल कैसे हो सकती है? जरूर कुछ ना कुछ ट्रैक में ही खामियां हुई होगी या डिलिबरेटली इसको किया गया होगा। इसकी रिपोर्ट आने के बाद ही आपको पता चलेगा। प्राइमरी इंस्पेक्शन हो रहा है ऑलरेडी, उस पर रिपोर्ट जरूर जारी करेगी रेलवे। पता नहीं वो पब्लिक में आएगा नहीं आएगा, लेकिन जो जानकारी मुझे मिलेगी मैं आपको देने की कोशिश करूंगा। अब सवाल ये उठता है, और इसमें अगर इसके लोकोमोटिव की बात करूं तो वैप सेवन का लोकोमोटिव था। अब इसमें एक सवाल ये उठता है कि इतनी घटनाएं आखिर हो क्यों रही है? मतलब अभी देखो मालगाड़ी की घटनाएं तो अक्सर डीरेल की होती रहती है। ये ट्रेन जो थी ये एलएचबी कोच वाली थी, इसकी वजह से इसका जो आप देखोगे अभी ये वीडियो में आप देखो ये कैसे डिरेल हुआ है। इसमें तीन कोचेज मुझे दिख रहा है, हमको लगता है उसका सीबीसी कपलिंग टूट गया था, जिसकी वजह से वो तितर बितर हो गया, मतलब ट्रैक से काफ़ी ज़्यादा झटके से बाहर आ गया। और गाड़ी का स्पीड का अंदाज़ा लगाओ। बाकी के कोचेज जो पीछे के थे, सीबीसी कपलिंग टूटने के कारण इधर हुई है। बाकी के कोच देखोगे सिर्फ ट्रैक से उतरे हैं, खींचे हैं, वो ट्रैक के बगल से काफ़ी दूर तक ट्रैवल किए हैं, लेकिन फिर भी एक दूसरे के ऊपर चढ़ी नहीं। यही खासियत है एलएचबी कोच की, क्योंकि अगर एक दूसरे के ऊपर चढ़ जाती तो सोचो क्या मंजर होता, मतलब इमेजिन नहीं कर सकते हो। कोरोमंडल से लोग कंपेयर कर रहे हैं। देखो कोरोमंडल में क्या हुआ था, मालगाड़ी को टक्कर मार दी थी, टक्कर मारी थी तो वो फोर्स इतना ज्यादा था, उस फोर्स की वजह से बहुत सारे लोगों की जान चली गई थी और जनरल का कोच आगे था। यहाँ पे टकराने की बात नहीं है, डीरेल की बात है और गाड़ी एलएचबी होने के कारण बहुत कम नुकसान हुआ है। रेल मंत्री ने ट्वीट करके बताया है कि इसके रूट कॉज को जानेंगे, रूट कॉज तक पहुंचेंगे, वो अच्छी बात है, लेकिन इस तरह की घटनाएं कैसे सिक्योर हो, पैसेंजर जो ट्रेन में सफ़र करते हैं उनको कैसे भरोसा आए? अभी तो डर लगने लगा है, मेरी भी ट्रेन है आने वाले दिनों में, मुझे भी थोड़ा डर लगने लगा है कि ट्रेन में सफ़र करना सेफ है कि नहीं है। जहां तक मेरी जानकारी है ट्रेन में सफ़र करना बिल्कुल सेफ है, लेकिन जिस तरह की वीडियो आ रही है, जिस तरह की घटनाएं पिछले महीने से आ रही है, उसको देख के डर लगा है कब कौन से ट्रेन को डिरेल कर दिया जाए। तो मेरा रेलवे को सजेशन है कि आप इस पे जरूर काम कीजिए, खास करके ट्रैक की सेफ्टी पे तो बिल्कुल ही काम कीजिए। चाहे आपको मॉनिटर करवाना पड़े दिन रात तो करवाइए, होती ही रहती है, उसमें फोर्स बढ़ाइए। मुझे पता है इतना हज़ार किलोमीटर ट्रैक है, उसको मेंटेन करना, उसको गाइडिंग करना काफ़ी मुश्किल है, लेकिन जितना हो सकता है करने की कोशिश कीजिए। खास करके रात में पेट्रोलिंग बढ़ाइए, रात में ट्रैक की पेट्रोलिंग बढ़ाइए। कोई भी जो असामाजिक तत्व हैं वो ये घटना को अंजाम दे सकते हैं। कुछ ट्रैक पे रख दिया बड़े से पत्थर, बोल्ड पत्थर बोल्डर, वो लोहे के रड, तो गाड़ी Derail हो ही जाएगी।
देखिए कितना मुश्किल से ये।
इस तरह की चीज़ों पे जांच कीजिए, ट्रैक अपग्रेड कीजिए और पैसेंजर को ये भरोसा दिलाइए कि आप ट्रेन में सफ़र कर रहे हैं। लोगों के पास ऑप्शन नहीं है, ट्रेन के अलावा कहाँ सफ़र करेंगे। तो ये भरोसा होना चाहिए रेलवे की तरफ से कि आप सेफ सफ़र कर रहे हैं। एक चीज़ और बता दूं, रेलवे में इतनी पोस्टें खाली हैं, रेलवे वैकेंसी भी नहीं निकाल रहा है। एटलीस्ट ग्रुप डी के इस तरह के ट्रैक मेंटेनर वाली, ट्रैक मेंटेन, गैंगमैन, वो सारे जो लोग हैं, ट्रैक पेट्रोलिंग वाले, ट्रैक मेंटेनर वाले, की मैन, उन सब का तो पोस्ट निकालो ताकि ट्रैक आपका सुरक्षित हो। उसका पेट्रोलिंग बढ़ाने के लिए जो स्टाफ की कमी है उसको तो पूरा कीजिए। तो इस पे भी रेलवे को ध्यान देना चाहिए। इसमें जैसे ही कुछ रिपोर्ट आती है मैं आपको देने की कोशिश करता हूं। यह घटना काफ़ी दुखद है, लेकिन जैसा कि मैंने कल प्रे किया था, मैंने बताया था, मैं प्रे कर रहा हूं कम से कम नुकसान हो, और होपफुली मैं यही बोलूंगा वो चार लोग भी जो जिनकी डेथ हुई है काफ़ी दुखद है, काफ़ी दुखद है। इसमें छोटे-छोटे बच्चे सफ़र कर रहे थे, उनको बचाया गया है लोकल के द्वारा। तो लोगों को, वहाँ के raghunathpur buxar के लोगों की भी तारीफ होनी चाहिए, उन्होंने समय पे आके मदद की, हॉस्पिटल पहुंचाया, क्योंकि प्रशासन तो डिले में ही आएगा, लेकिन सबसे पहले जो लोग पहुंचते हैं वो वहाँ के लोकल होते हैं, तो उनकी भी तारीफ होनी चाहिए। तो जैसे इस पे अपडेट आता है मैं आपको देने की कोशिश करूंगा। कैजुअलिटी कम हुई है, रेल का नुकसान अच्छा खासा हुआ है, लेकिन इस पे रूट कॉज पे जाना चाहिए और जाएंगे भी और रिपोर्ट बना के बताएंगे कि आखिर क्या हुआ था। और आगे सेफ्टी, जैसे अभी कोरोमंडल हुआ था उसके बाद इतना रेलवे सजग है, लेकिन फिर भी देखो ये घटना हो गई। ऐसी घटना नहीं होनी चाहिए, क्योंकि हम लोग सब लोग से जुड़ा हुआ है रेल और यही एक माध्यम है जो सुरक्षित, सस्ता सब कुछ है। अभी सुरक्षित के मामले में मुझे थोड़ा डाउट भी हो रही है, लेकिन सबसे ज़्यादा लोग ट्रैवल रेल में ही करते हैं। मिलते हैं जल्दी अगली वीडियो में नए अपडेट के साथ, जब रिपोर्ट आ जाएगी तो।